CPI नेता और वरिष्ट पत्रकार दुश्यंत ओज़ा कामंगलवार को जैपुर के सी के बिड़ला अस्पताल में निधन हो गया शापुरा के मूल निवासी ओज़ा 89 वर्ष के थे और वर्ष 1946 में दरबार हाई स्कूल में तिरंगा फैरा कर चर्चा में आये थे ओज़ा लंबे समय से बीमार चल रहे थे उनकी अंतिम इच्छा के अनुसार उनके परिजनोंने उनकी देह को SMS मेडिकल कोलेज को सुपूर्द किया है इस दोरान उनकी पतनी शारदा देवी, भाई जैन्त ओज़ा, अनन्त ओज़ा और भांजे अनिल व्यास भी मौजूद रहे ओज़ा 60 वर्ष तक राजनिती में सक्रिय रहे इसके अलावा जैपूर, अजमेर और भीलवारा में सक्रिय पत्रकारिता भी की मुक्यमंत्रिय अशोक गैलोत ने भी ओज़ा के निधन पर शोक व्यक्त किया है